Hello and welcome to TV ka PATAKA. Well दोस्तों, आपको बता दें कि bigg boss season 16 के वीकेंड के वार में न्यू ईयर स्पेशल पर गेस्ट बनकर पहुंचे Rajiv Adatia. जी हाँ, Rajiv Adatia को नंबर वन एंटरटेनर इस वक्त माना जा रहा है। खतरों के खिलाड़ी से ही Rajiv Adatia की पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा बढ़ गई। आपको बता दें कि Rajiv Adatia जब बिग बॉस के घर वीकेंड के वार के दौरान आए, तब उन्होंने जाते जाते Priyanka के कान में कुछ ऐसा बोल दिया जिसके बाद से ही घर में बवाल मचा हुआ है। हर कोई जानना चाहता है कि आखिर राजीव ने अलग से जाकर जाते जाते Priyanka के कान में ऐसा क्या बोला जो सबके सामने नहीं कहा जा सकता था। दोस्तों, बताएंगे आपको पूरी खबर, लेकिन उससे पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। bigg boss season 16 का घर वीकेंड का वार और गेस्ट बनकर आए बिग बॉस के ही एक्स कॉन्टेस्टेंट रह चुके bigg boss 15 के दमदार एंटरटेनर Rajiv Adatia. ऐसे में Rajiv Adatia जब आए तो उन्होंने सबसे इंटरेक्शन किया, सबसे बातें की, एंटरटेन किया, लेकिन जाते जाते Priyanka के कान में कुछ बोल कर गए और उसके बाद से ही सारे घर वाले ये जानना चाहते हैं कि अलग से Rajiv Adatia ने Priyanka के कान में क्या बोला है, क्या वो घर की कोई बात बता कर गए हैं या फिर उन्हें कोई सीक्रेट एडवाइस देकर गए हैं। अगर ऐसा है तो वो सबके सामने क्यों नहीं कह रहे, ये तो घर वालों के साथ नाइंसाफ़ी हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको बता दें कि Rajiv Adatia ने Priyanka के कान में बोला, bigg boss 16 के विनर की सबसे बड़ी दावेदार तुम खुद हो Priyanka, you are biggest competition, तुम बिग बॉस ट्रॉफी डिजर्व करती हो, जैसी हो वैसी रहो। इसी के साथ साथ बिग बॉस के घर के बाहर आते ही Rajiv Adatia के ट्वीट ने ये बात साफ कर दी कि राजीव ने Priyanka के कान में क्या बोला होगा। राजीव लिखते हैं, I love Priyanka a lot, she looked so amazing, told her I loved her and was so much fun doing all the gags with Archana. Solid bunch of people. Was amazing being back in and an amazing Bigg Boss team. Kudos to all. यानी कि उन्होंने ये कहा है कि मैंने Priyanka के कान में ये कहा था कि मैं उससे बहुत प्यार करता हूँ, मैं उसके गेम को बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ। आप क्या कहेंगे? हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।